जो चीज़ें ज़्यादा उपयोग में आने वाली हैं, उनका ज़्यादा उत्पादन नहीं बढ़ पाता है। इसका परिणाम यह होता है कि बेकारी बहुत हद तक कायम रह जाती है और लोगों के रहन सहन का स्तर नीचा रह जाता है। इसलिए मैं चाहता हूँ कि सरकार ने जैसा इरादा किया है, उस इरादे को पूरा करना चाहिए। अगर सरकार गाँव गाँव तक सड़कें पहुँचा दे और घर घर में बिजली पहुँचा दे तो वास्तव में देश के अंदर बहुत बड़ी क्रांति हो जाएगी। इससे हमारे ग्रामीण भाइयों का रहन सहन भी कुछ ऊँचा हो जाएगा और सारे देश की उन्नति होगी। देश के लोगों ने पिछले दो आम चुनावों में हमारे प्रधानमंत्री में जो विश्वास प्रकट किया है, वह इसी भावना से प्रकट किया है कि प्रधानमंत्री ने जो कुछ वादा किया उसको क्रियान्वित करने के लिए उन्होंने पूरी तरह से ज़ोर लगाया। अगर बाढ़ व सूखे की समस्या हमारे सामने न आती तो पिछले चुनावों के बाद उन्होंने जो वायदा किया था वह सब पूरा होता। लेकिन इन कठिनाइयों को जनता समझती है। वह जानती है कि सरकार के सामने क्या क्या कठिनाइयाँ आती है और सरकार ने किस तरह से उनको बर्दाश्त किया है।
इसके बावजूद जो भी विकास की योजनाएँ चालू की गई थी, उनको रुकने नहीं दिया गया। उनमें कोई मंद गति नहीं आने दी गई। वे बराबर चालू रखी गई हैं। इसी से जनता की निगाह बराबर इसी तरफ़ लगी हुई है और यह विश्वास किया जाता है कि प्रधानमंत्री के नेतृत्व में देश इतनी तेज़ी से आगे बढ़ेगा जिसकी कोई कल्पना नहीं कर सकता। शिक्षा पद्धति के बारे में भी मैं कुछ कहना चाहता हूँ। चारों तरफ़ से इस मामले की आलोचना हो रही है। एक तरफ़ स्कूल कॉलेजों से पढ़कर निकलने वालों की संख्या तेज़ी से बढ़ रही है। दूसरी तरफ़ उन्हें कोई काम नहीं मिल रहा है।